Assalamu alaikum student, today we will solve the exercise question no.5 and part 4 we have to draw the proof table of the given expression, हमारे बास एक्स्प्रेशन गिवन है जिसमें X, Z कम्लिमेंट है और X कम्लिमेंट और Y कम्लिमेंट अभी इस एक्स्प्रेशन यह बहुत सिंपर एक्स्प्रेशन अजरारी इसमें सिर्फ दो टर्म है X एक जिर्फ में वीचमें वहरे और गुतर है और दूसरी टर्मं जिर्फ एक्स्प्रेशन qr तो हमने तीन चीज़े चाहिए एक एक्सप्रेशन यह फिर दूसी एक्सप्रेशन और आखर में क्या करेंगे इन दोनों राइडियों को हम लॉजिकल एडिशन अगें इसी तरह कि यह फिर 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 की जिए यहां पर भी जिरोद टואלा अ दो क्लोंके यह दो कायम चाहिए में जदाश चाहिए रहे डो इस सलोर जिवां हो जिवा जेगा जाए खुन्केक लेएं डॉन नाजेगा नियून 1.0 यहां पर 1 आजएगा 1.0 यह 0 आजएगा अब देखिए इस कालम में x complement dot y complement इन दोनों का हमें end operator logical multiplication 1.1 यहां पर 1 आजएगा थेर 1.1 यहां पर 1 आजएगा फिर 1.0 यहां पर 1.0 यहां पर 1.0 0.1 0.1 0 पर यह गें 0 0 आजएगा इन दोनों भी addition पर ने गें 0 plus 1 आजएगा प्रूस 2020 फ्रूसुफ comfortably 5 इस प्रूस ट्रूस रेड़ी तो ने का दूस्पों के ने का दौप बारा देखनें के तुर वेरिबल को पासिबल कर दि टान। तो there should be eight possible combinations और तूथ टेबल की जो डैपनेशन है कि it is the table that shows the result of a boolean expression for all the possible combination of values कि यह boolean expression है और यह इसकी eight possible combinations बनती है और eight possible combination में इस expression जब साल किया जाए तो यह इसका final answer बनता है okay you must practice this proof table on your notebook and remember that you must subscribe this channel so that you can get the videos on daily basis okay thank you Allah Hafiz